अब भारत का chandrayaan 3 mission 48 दिन में चंद्रमा पर पहुंचेगा, जबकि अमेरिका और रूस जैसे देशों ने 50 साल पहले ही चांद की दूरी कुछ ही दिनों में तय कर ली थी। उन्नीस सौ इक्यासी में तत्कालीन सोवियत संघ ने चांद पर अपना मिशन Luna 2 भेजा था। यह महज 34 घंटों में ही चांद पर पहुंच गया था। ठीक 10 साल बाद 20 जुलाई उन्नीस सौ उनसठ में अमेरिका ने अपना Apollo 11 मिशन रवाना किया। यह पहला मौका था जब इंसान चांद पर उतरा। इस मिशन को चांद पर पहुंचने में 4 दिन, 6 घंटे और 45 मिनट का वक्त लगा था। वहीं आज chandrayaan 3 को भी लॉन्च कर दिया गया है। chandrayaan 3 ने दोपहर चंद्रमा की ओर उड़ान भरी। इसे आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन स्पेस सेंटर से छोड़ा गया है। छह सौ पंद्रह करोड़ की लागत से तैयार हुआ यह मिशन करीब 50 दिन की यात्रा के बाद चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के पास लैंड करेगा। chandrayaan 3 को भेजने के लिए L V M three launcher का इस्तेमाल किया गया है। अगर दक्षिणी ध्रुव पर लैंडर की सॉफ्ट लैंडिंग होती है तो भारत दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला विश्व का पहला देश बन जाएगा। इससे पहले भारत ने 2019 में 22 जुलाई को chandrayaan 2 को लॉन्च किया था। chandrayaan 2 mission को एक महीने से ज्यादा का वक्त लगा था। ये अब सवाल ये उठता है कि जब कुछ ही घंटों में चांद तक पहुंचा जा सकता है तो भारत के चंद्रयान को इतने दिन क्यों लग जाते हैं? इस सवाल का जवाब रॉकेट की डिजाइनिंग, इस पर खर्च होने वाले ईंधन और चंद्रयान की स्पीड में छिपा है। स्पेस में लंबी दूरी तय करने के लिए यान को ले जा रहे रॉकेट की तेज स्पीड और सीधे प्रक्षेपण पथ की जरूरत होती है। Apollo 11 की लॉन्चिंग के लिए नासा ने सैटर्न we का इस्तेमाल किया था, जो सुपर हेवी लिफ्ट लॉन्चर था। यह प्रति घंटा तीन हजार किलोमीटर की यात्रा कर सकता है। इसके अलावा इसमें 45 टन भारवाहक क्षमता भी थी। चंद्रमा तक की तीन वो आठ लाख किलोमीटर की दूरी को तय करने के लिए नासा के रॉकेट ने 4 दिनों का वक्त लिया था। हालांकि इसमें आर्थिक पहलू भी है और उस दौर में नासा ने एक सौ पचासी मिलियन डॉलर की रकम खर्च की थी। इसके उलट भारत ने इतने ताकतवर रॉकेट का इस्तेमाल नहीं किया। इसके चलते इसरो ने सीधे की बजाय चक्रीय रूट चुना ताकि पृथ्वी की गुरुत्वाकर्षण शक्ति का लाभ उठाकर ही रास्ता तय किया जाए। चंद्रयान को ले जाने वाला रॉकेट जीएसएलवी एमकेईवाई की वजन उठाने की क्षमता महज 4 टन ही है। इसरो ने चंद्रयान मिशन पर महज 978 करोड़ रुपए खर्च किए हैं। इसमें से 376 करोड़ रुपए जीएसएलवी एमकेबीवी के निर्माण में खर्च किया गया है। नासा के सैटर्न we के मुकाबले यह खासी कम रकम है। 2006 में नासा का न्यू होराइजन प्लूटो मिशन चांद पर साढ़े आठ घंटे में पहुंचा। उसके बाद वह प्लूटो की ओर बढ़ गया। समय के गणित को यूं समझें, चांद पर पहुंचने में कितना समय लगेगा यह रॉकेट की किस्म के साथ साथ उसको ऊर्जा देने के लिए इस्तेमाल होने वाले ईंधन के प्रकार और मात्रा पर निर्भर करता है। उसी के हिसाब से चांद पर जाने वाले रूट को तय किया जाता है। जितने कम दिनों में चांद पर पहुंचना चाहेंगे उतना ज्यादा ईंधन जलेगा और उतना ही ज्यादा खर्च भी आएगा। उदाहरण के लिए भारत के चांद मिशन में जिस जीएसएलवी रॉकेटों का इस्तेमाल हो रहा है वह पहली बार इंसान को चांद पर ले जाने वाली रॉकेट सैटर्न we के मुकाबले बहुत कम शक्तिशाली है, लेकिन इस पर खर्च भी काफी कम आएगा।
कम शक्तिशाली रॉकेट कैसे तय करते हैं सफर? दरअसल कम शक्तिशाली और छोटे रॉकेट चांद तक पहुंचने के लिए चांद और पृथ्वी दोनों के गुरुत्वाकर्षणीय खिंचाव का इस्तेमाल करते हैं। इस वजह से उनका ज्यादातर समय इन दोनों की परिक्रमा करने में बीत जाता है। इसमें ईंधन बहुत कम खर्च होता है। Chandrayaan 3 भी इसी तरह चांद पर पहुंचेगा और यही वजह है कि इसको चांद पर उतरने में करीब 48 दिन लगेंगे। तो दोस्तों, अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।